कुछ मामला हो गया क्रिमिनल प्रवृत्ति का और उसके बाद पुलिस ने आपकी FIR दर्ज नहीं करी, दर्ज करनी थी उसके बाद भी नहीं करी। हमेशा ऐसा नहीं होता कि पुलिस जब कभी भी आपकी FIR दर्ज करने से रिफ्यूज़ करे, मना करे, तो इसका मतलब है कि पुलिस FIR दर्ज ही नहीं करना चाहती। उसके पीछे और भी कारण हो सकते हैं। शायद वो जो ऑफेंस है वो एक तरीके का नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस था, उतना सीरियस ऑफेंस नहीं था जिसे पुलिस FIR दर्ज करने लायक समझे। दूसरा, उनके जुरिस्डिक्शन में नहीं था। जुरिस्डिक्शन का मतलब FIR दर्ज करने का भी एक एरिया होता है, एक जुरिस्डिक्शन होता है कि मान लीजिए अपराध अगर मध्य प्रदेश भोपाल में हुआ है तो मध्य प्रदेश भोपाल में ही FIR दर्ज करी जाएगी। उस अपराध की FIR आप मुंबई में या दिल्ली में या किसी और जगह पे नहीं दर्ज कर सकते, तो उसे हम जुरिस्डिक्शन कहते हैं। मतलब जहाँ पर अपराध हुआ है उसकी क्रिमिनल लॉ के हिसाब से एक पर्टिकुलर जुरिस्डिक्शन होता है, उसी थाने के अंतर्गत आपको FIR दर्ज करानी पड़ती है। तीसरी बात यह हो सकती है कि जो आपका मामला है वो इतना सीरियस तो नहीं था और उसके साथ ही साथ पुलिस की लीगल कैपेसिटी के भी बाहर था, मतलब ये पुलिस के जुरिस्डिक्शन में ही नहीं था, वो इस पे FIR दर्ज कर सके उस लायक वो मामला नहीं था, के साथ साथ पुलिस की लीगल कैपेसिटी में ही नहीं था, उनको पावर नहीं दिया गया कानून के द्वारा कि इस मामले को भी वह FIR के तौर पर दर्ज कर सके। जैसे ज़्यादातर जो सिविल के मामले होते हैं, लड़ाई झगड़ा जो ज़मीन जायदाद से संबंधित होता है, पुलिस को पावर नहीं होती सिविल मैटर्स में, अनटिल अनलेस वहाँ पे फ्रॉड या चीटिंग का कॉन्सेप्ट ना आए तो पुलिस को सिविल मैटर में एंटरटेन नहीं करना, वो सिविल कोर्ट में जाते हैं। लेकिन फिर भी क्योंकि ज़मीन जायदाद का विवाद होता है, लोग FIR दर्ज कराना चाहते हैं, पैसों के लेन देन तो रिकवरी के लिए समरी सूट फाइल किया जाता है थर्टी नाइन वन टू में, लेकिन लोग पुलिस स्टेशन जाने की कोशिश करते हैं, क्रिमिनल रेमेडी अवेल करने की कोशिश करते हैं, तो वहाँ पर पुलिस रिफ्यूज़ करती है। तो ये तीन पॉइंट है जहाँ पर पुलिस आपकी FIR दर्ज नहीं भी कर सकती, तब जबकि वो नॉन सीरियस, सीरियस ऑफेंस नहीं हो। दूसरा, सीरियस ऑफेंस नहीं है मतलब उसको कानूनी शब्द जो इस्तेमाल किया जाता है नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस कहा जाता है। दूसरी बात, जब पुलिस की कैपेसिटी के बाहर हो, और तीसरा जब जुरिस्डिक्शन नहीं हो। तो अगर जुरिस्डिक्शन नहीं तो हमको कैसे पता कि आपका जुरिस्डिक्शन है या नहीं। इस कंडीशन पर सुप्रीम कोर्ट का रेलेवेंट जजमेंट आया और वहां पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि जीरो FIR दर्ज की जाएगी, शून्य, जीरो FIR. इसका क्या मतलब होता है? जब कभी भी ये बहाना पुलिस ले कि भाई हमारा जुरिस्डिक्शन नहीं है, हमारे क्षेत्राधिकार में नहीं आता है कि FIR हम दर्ज कराएं। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं कोई FIR दर्ज करने का जो जुरिस्डिक्शन था ना वो था इंदौर, लेकिन जो व्यक्ति है वो अभी भोपाल में है, उसके लिए FIR दर्ज कराना काफ़ी ज़रूरी है, महत्वपूर्ण है। तो पुलिस अब जुरिस्डिक्शन को केवल बेस बना करके मना तो कर सकती है, लेकिन उसके बावजूद एक ज़ीरो FIR का प्रावधान है जहां पर पुलिस अपने ही थाने में FIR दर्ज करेगी और उसके बाद में सारी FIR को रिकॉर्ड करने के बाद में, दर्ज करने के बाद में जो कमीशन ऑफ ऑफेंस है जिसका जुरिस्डिक्शन है एक्चुअली, वहां पर ट्रांसफ़र करेगी, भेजेगी।
ये बहुत महत्वपूर्ण है। अदरवाइज अगर पुलिस ऐसा नहीं करती है तो इसको बोला जाता है कानूनी शब्द डेरेलिक्शन ऑफ ड्यूटी, मतलब कर्तव्य का त्याग। जो पुलिस को करना था वो काम नहीं किया, मतलब अपनी ड्यूटी परफॉर्म नहीं की, तो एक तरीके का ये भी ऑफेंस है, आप उनके खिलाफ एक्शन ले सकते हैं। तो जब कभी भी पुलिस ज्यूरिसडिक्शन का बहाना बनाए तो आप उनको कह सकते हैं कि आप ज़ीरो FIR दर्ज करें। ज़ीरो FIR एक तरीके से ज्यूरिसडिक्शन ना होते हुए भी FIR दर्ज होती है और मैंडेटरी है कि वो police FIR दर्ज करने के बाद में उस ज्यूरिसडिक्शन पर ट्रांसफ़र करे जहाँ का एक्चुअल ज्यूरिसडिक्शन होता है। यानी घटना भोपाल में घटित हुई, आप इंदौर में दर्ज कराना चाह रहे थे, क्योंकि आपकी मजबूरी जस्टि-, जस्टिफाई आपको करना पड़ेगा। इंदौर में FIR दर्ज हुई और फिर वापस भोपाल में मध्य प्रदेश ट्रांसफ़र होगी, तो वो उसका तरीका होता है। और अगर ऐसा नहीं तो डेरेलिक्शन ऑफ ड्यूटी के दायरे में आप पुलिस की भी शिकायत कर सकते हैं। इसके अलावा कौन सी रेमेडीज़ आपके पास में अवेलेबल होती है यदि पुलिस मना कर दे FIR दर्ज करने से? तो मैंने आपको बताने की कोशिश की पुलिस कब मना कर सकती है, नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस में। दूसरा, पुलिस की कैपेसिटी लीगल कैपेसिटी के बाहर हो, जब ज्यूरिसडिक्शन नहीं है तब, और जब ज्यूरिसडिक्शन नहीं है तब जीरो FIR का कॉन्सेप्ट आ जाता है, जहां पर पुलिस जीरो FIR अपने ज्यूरिसडिक्शन में रजिस्टर करके, क्षेत्राधिकार में रजिस्टर करके, दर्ज करके ट्रांसफर करेगी उस जगह पर जहां का एक्चुअल क्षेत्राधिकार, वास्तविक क्षेत्राधिकार है। अगर नहीं तो at that can be come under the dereliction of duty, कर्तव्य का त्याग में, जहां पर पुलिस की हम खुद ही शिकायत दर्ज उनके सीनियर ऑफिसर को या कोर्ट में कर सकते हैं। आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। साथ ही साथ किसी परेशानी के लिए अगर आप करना चाहें बात, डायरेक्ट अपॉइंटमेंट बुक करके भी कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से डायरेक्ट अपॉइंटमेंट बुक करके आप कर सकते हैं मुझे बात। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें। Legal Advice आपका चैनल है, जाने से पहले सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।